Hello students, B.Sc part first के first paper animal diversity and evolution, प्राणी विविधता तथा उद्विकास में हम अभी तक taxonomy, nomenclature, six kingdom system, concept of protozoa and metazoa और बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन स्टडी कर चुके हैं। आज से हम एक एक संघ की स्टडी शुरू करेंगे, इंडिविजुअल फाइलम की स्टडी शुरू करेंगे, जिसमें हम हर फाइलम के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, सामान्य लक्षण और क्लासेस तक उनकी क्लासिफिकेशन उदाहरण सहित स्टडी करेंगे। आज हम फाइलम Protozoa के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स स्टडी करेंगे। प्रोटोजोअन्स यानी कि फर्स्ट फॉर्म्ड एनिमल्स, जो कि माइक्रोस्कोपिक हैं, यूकैरियोटिक और सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स हैं, एक कोशिकीय ऑर्गेनिजम्स हैं जो pre Cambrian period of Paleozoic era में ओरिजिनेट हुए। सो Protozoa में वो एनिमल्स आते हैं जो माइक्रोस्कोपिक हैं और एसेल्यूलर हैं और जिनमें टिश्यूज और ऑर्गन्स फॉर्म नहीं होते हैं। अब तक मोर देन 50,000 स्पीशीज जो हैं वो आइडेंटिफाई हो चुकी हैं Protozoa में और अभी और भी होनी बाकी हैं। सबसे पहले Protozoa को ऑब्जर्व किया था ल्यूवेनहॉक में, जब उसने वर्टिसेला को माइक्रोस्कोप के अंदर स्टडी किया था और उसने उसको नाम दिया था एनिमल क्यूल्स। सबसे पहले Protozoa टर्म जो है वो गोल्ड फस्ट ने कॉइन करी थी, जिसमें ग्रीक में इसका मतलब होता है first animals. Proto means first, zoans means animals, तो फर्स्ट एनिमल्स जो है वो प्रोटोजोअन्स। हाइमेन और बाकी जूलॉजिस्ट जो हैं वो प्रोटोजोअन्स को एसेल्यूलर एनिमल्स कहते हैं, क्योंकि वो सिंगल सेल जो है वो लाइफ की सारी एक्टिविटीज़ जो है उनको परफॉर्म करता है। इसलिए हाइमेन यूनिसेल्यूलर ना कह के प्रोटोजोअन्स को एसेल्यूलर कहना पसंद करते हैं। स्ट्रक्चरली जो है Protozoa मेटाजोआ के एक सिंगल सेल के जैसा है, लेकिन फंक्शन जब हम देखते हैं तो उसका पूरे फंक्शन जो है वो मेटाजोअन के पूरे एनिमल के जैसे होते हैं। जनरल कैरेक्टर्स अब हम फाइलम Protozoa के स्टडी करेंगे। सिक्स किंगडम सिस्टम हमने स्टडी किया था, तब देखा था कि प्रोटोजोअन्स जो हैं वो एक इंडिपेंडेंट किंगडम में आते हैं, किंगडम प्रोटिस्टा।
प्रोटोजोअन्स जो हैं दे आर एसेल्यूलर और नॉन सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स। प्रोटोजोअन की बॉडी जो है उसमें प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है, therefore they are called acellular animals. Habitat इनका अगर हम स्टडी करें तो दे आर मोस्टली एक्वेटिक या वो फ्री लिविंग होते हैं, स्वतंत्र जीवी होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, परजीवी होते हैं, जिसमें वो एक्टोपैरासाइट्स भी हो सकते हैं और एंडोपैरासाइट्स भी हो सकते हैं, यानी कि शरीर के बाहर या शरीर के अंदर जो है वो परजीवी हो सकते हैं, या फिर वो कमेंसलिस्टिक होते हैं, यानी कि सहभोजी भी हो सकते हैं। ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन उनका जो है संगठन का स्तर हम देखें तो प्रोटोजोम में हमने स्टडी किया था, इनमें प्रोटोप्लाज्म में ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है, यानी कि एक सिंगल सेल लाइफ की सारी एक्टिविटीज़ जो है उनको परफॉर्म करता है। इसलिए सब cellular physiological division of labour जो है वो इसमें पाया जाता है। बॉडी में प्रोटोप्लाज्म जो है वो डिफ्रेंशिएटेड होता है आउटर एक्टोप्लाज्म में और इनर एंडोप्लाज्म में। हैबिटेट इनका हम हैबिट सॉरी हैबिट इनकी हम स्टडी करें तो ये या तो सॉलिटरी होते हैं यानी कि एकल होते हैं, अकेले एग्जिस्ट करते हैं, या फिर ये कॉलोनियल भी होते हैं यानी कि निवही भी होते हैं, जहाँ पर एक से इंडिविजुअल्स एक साथ प्रेजेंट होते हैं। Protozoa की बॉडी जो है वो या तो नेकेड होती है या फिर वो पेलिकल से कवर्ड होती है। इनमें एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियाई जो है, केंद्रक जो है वो प्रेजेंट होते हैं। अगर एक होता है तो ये मोनोमॉर्फिक होते हैं, अगर दो न्यूक्लियाई प्रेजेंट हैं तो ये डायमॉर्फिक कहलाए जाते हैं। बॉडी की शेप जो है इनकी वो वेरिएबल होती है, कई शेप्स के ये हो सकते हैं, ये स्फेरिकल हो सकते हैं, ओवल होते हैं, एलोंगेटेड भी हो सकते हैं और या फिर फ्लैटेंड भी हो सकते हैं। सिमेट्री इनकी हम देखें तो बॉडी की सिमेट्री ये या तो सिमेट्रिकल होते हैं या इनमें रेडियल सिमेट्री होती है, अरीय सिमेट्री होती है, या फिर ये बायलैटरली सिमेट्रिकल भी हो सकते हैं, स्फेरिकल सिमेट्री भी इनमें हो सकती है, या फिर ये एसिमेट्रिक होते हैं जिसमें कि कोई किसी भी तरह की सिमेट्री जो है वो नहीं होती है। लोकोमोशन इनमें जब हम देखें, गमन देखें तो लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स जो हैं इनमें वो फिंगर लाइक सूडोपोडिया हो सकते हैं, कूटपाद जिसे हम कहते हैं, या फिर विप लाइक फ्लैजिला हो सकते हैं, कशाब जिसे कहते हैं हम, और या उनमें हेयर लाइक सीलिया प्रेजेंट होते हैं, या फिर इनमें से कोई भी लोकोमोटरी ऑर्गेनेल जो है वो इनमें प्रेजेंट नहीं होता है। पोषण, न्यूट्रिशन इनका हम देखें तो ये या तो होलोफिटिक होते हैं, जैसे प्लांट लाइक न्यूट्रिशन जिसे हम कहते हैं पादम सम, या होलोजोइक एनिमल लाइक जिसे प्राणी सम कहते हैं, या फिर ये सेप्रोफिटिक भी होते हैं यानी कि मृतोजीवी भी हो सकते हैं, या फिर ये पैरासिटिक यानी कि परजीवी होते हैं। कोई कुछ फॉर्म्स जैसे कि युगलिना है, युगलिना एक, एक ऐसा एग्जाम्पल है Protozoa का जिसमें मिक्सोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होता है, यानी कि एक से ज़्यादा तरह का न्यूट्रिशन जो है इसमें होता है। फिर हम देखें डाइजेशन इनमें कैसे होता है। डाइजेशन ये इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन जो है वो इसमें प्रेजेंट होता है, यानी कि अंतःकोशिकीय पाचन जो है वो इनमें होता है। फिर आता है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन जब हम इनका स्टडी करें तो इसमें देखते हैं एक्सचेंज ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेस जो है वो सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू होती है, यानी कि इस विसरण के थ्रू जो है जनरल बॉडी सरफेस से इनमें एक्सचेंज ऑफ गैसेस होती है। रेस्पिरेशन एनारोबिक भी होती है जो कि पैरासिटिक फॉर्म्स होते हैं। तो पैरासिटिक फॉर्म्स जो होंगे अंतःपरजीवी जो है उनमें एनारोबिक रेस्पिरेशन पाई जाती है। फिर आता है इसका स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक ऑस्मो रेगुलेशन। ऑस्मो रेगुलेशन यानी कि जलीय संतुलन। जलीय संतुलन ये कैसे बनाता है? इनके शरीर में प्रेजेंट होते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स, संकुचनशील रसधाई धानी। ये क्या होते हैं? ये ऑस्मो रेगुलेशन या जलीय संतुलन को बनाते हैं फ्रेश वाटर फॉर्म्स में। इसके साथ साथ ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को रिमूव करने में भी मदद करते हैं। फिर आता है एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन जो है वो भी थ्रू जनरल बॉडी सरफेस होता है। इसमें किसी किसी फॉर्म्स में कोई कोई एनिमल्स प्रोटोजोन्स जो हैं उनमें एक टेम्प्ररी ओपनिंग जो है एक्टोप्लाज्म में वो फॉर्म होती है, या एक परमानेंट पोर बनता है जिसे साइटोपैक कहते हैं। एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है इनका इंसिस्टमेंट। इंसिस्टमेंट यानी कि पुट्टी भवन। कभी जो भी प्रतिकूल परिस्थितियां अगर आती हैं तो ऐसे प्रतिकूल परिस्थितियों में, अनफेवरेबल कंडीशंस में सिस्ट ये फॉर्म कर लेते हैं जो उनमें डिस-, डिस्पर्सल में भी हेल्प करती हैं, यानी कि उनको एक जगह से दूसरी जगह भी मूव करती हैं। साथ ही में अनफेवरेबल कंडीशंस जैसे कि फूड, टेम्परेचर और मॉइस्चर की अगर कंडीशंस फेवरेबल नहीं है तो ऐसे में सिस्ट फॉर्म करके ये उन कंडीशंस को जो है टाइड ओवर कर लेते हैं।
फिर है इसमें रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन जो है वो इसमें दो तरह का होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी कि अलैंगिक जनन जो है वो बाइनरी फिशन से होता है या फिर मल्टीपल फिशन से होता है या फिर वो बडिंग से होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक जनन जो है वो सिनगेमी या कॉन्जुगेशन से होता है। एक और इंपॉर्टेंट करेक्टर जो है Protozoa का वो होता है इमोर्टैलिटी, यानी कि अमरत्व। सिंगल सेल्ड इंडिविजुअल है ये, जिसमें सोमैटोप्लाज्म और जर्म प्लाज्म, Protozoa में सोमैटोप्लाज्म और जर्म प्लाज्म जो है वो डिफरेंशिएटेड नहीं होते हैं, इसलिए इन ऑर्गेनिजम्स को हम इमॉर्टल कहते हैं, यानी कि वो जो है अमर हैं, उनमें डेथ जो है वो नहीं होती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट characteristics थे, सामान्य लक्षण जो Protozoa के थे। अगली क्लास में हम Protozoa की क्लासिफिकेशन स्टडी करेंगे अप टू क्लासेस।